नमस्कर दोस्तों कोरल ड्रॉव के इस चौथे पार्ट में आपका स्वागत है इस पार्ट में हम जानेंगे सेप टूल के बाद स्मग टूल का क्या उस्तेमाल होता है स्मग ब्रेस टूल एक ब्रेस के तरह काम करता है और इस्पेशली जो है आपने अपने कोई शेप बार्डर पर काम करना चाहते हैं या फिर उसके अंदर आगर आप काम करना चाहते हैं तो इक ब्रेस के तरह क्या करता है कि उतने हिर्से को जो है वो ड्रॉ कर देगा डिजाइन कर देगा आई जानते हैं मैं एक रेक्टेंगल शेप लेता हूं और शेप को म हम इसमें करें वह आपको दिखाए दे अब मैं जा रहा हूं और मैंने स्मक तूल ले लिए स्मक तूल लेने के बाद से जब आप सबसे फ़ले क्लिक करते हैं तो यह आपको आप्शन सु करता है आप OK कर दे या फिर डॉंट शो वार्निंग अगें कर दे ओके आप कर दे आप इस प्रकार से जो है आप इफेक्ट देगे तो आपको यह सारी कि सारी बादम पर इफक्त दे सकते हैं और कि आप जो भी देंगे आपको यह दिखाई भी देता है तो इस प्रकार का आपको समझ में आई होगी धन्यबाद